देश में बढ़ती बेरोजगारी आज एक बड़ी समस्या है और बीजेपी सरकार इस समस्या पर आँख मूंद कर बैठी है। लेकिन कांग्रेस सांसद Rahul गांधी ने बेरोजगारी को लेकर Modi सरकार के खिलाफ जंग छेड़ रखी है। Bharat Jodo Yatra में Rahul गांधी लगातार बेरोजगार युवकों से मिल रहे हैं और उनकी समस्याओं को सुन रहे हैं और उनकी बात PM Modi तक पहुँचा रहे हैं। लेकिन सरकार ने जैसे अपनी आँखें और कान बंद कर लिए हैं, जिसको लेकर Rahul ने एक बार फिर Modi सरकार पर जोरदार हमला बोला है। तो क्या कहा है Rahul गांधी ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra आज अपने 36वें दिन में प्रवेश कर चुकी है। यात्रा को शुरुआत से ही लोगों का जबरदस्त समर्थन मिल रहा है। Rahul से मिलने के लिए लोग पहले से सड़क के किनारे आकर खड़े हो जाते हैं और उनकी एक झलक के लिए घंटों इंतजार करते भी नजर आते हैं। Rahul अपनी इस यात्रा के दौरान महँगाई और बेरोजगारी के मुद्दे को जोर शोर से उठा रहे हैं। सैकड़ों की तादाद में हर रोज युवा उनकी यात्रा में साथ जुड़ रहे हैं। यात्रा के पैंतीसवें दिन भी Rahul गांधी ने बेरोजगार युवाओं से मुलाकात की। अपनी इस मुलाकात को लेकर Rahul ने ट्वीट करते हुए लिखा कि आज बेहद प्रतिभाशाली युवाओं से मुलाकात हुई। कुछ इंजीनियर थे, कुछ एमबीए थे, लेकिन सभी शिक्षित बेरोजगार थे। पीएम की प्राथमिकताएँ स्पष्ट, ये प्रतिवर्ष दो करोड़ नौकरियाँ नहीं हैं, लेकिन पीएम का पीआर और पीएम के दो यार। इसके बजाय युवाओं को रोजगार सृजन की रणनीति की जरूरत है जो उनकी आकांक्षाओं को पूरा करेगी। Rahul ने एक बार फिर देश में बढ़ती बेरोजगारी के लिए PM Modi को जिम्मेदार ठहराया है। बेरोजगारी देश की बड़ी समस्याओं में से एक है, लेकिन अब तक Modi सरकार ने इसको लेकर कोई मजबूत कदम नहीं उठाया है। Rahul गांधी ने कर्नाटक राज्य के बेरोजगार युवाओं की बात सुनी। अपनी इस जनसभा में Rahul काफी आक्रामक अंदाज में नजर आए, जिसको लेकर कांग्रेस ने लिखा कि आज श्री Rahul गांधी ने कर्नाटक में बेरोजगारी के मुद्दे पर युवाओं से संवाद कर उनकी समस्याएँ सुनी। बेरोजगारी हमारे देश के लिए एक अभिशाप है। Bharat Jodo Yatra के जरिए हम बेरोजगारी को खत्म करने की ओर सशक्त कदम बढ़ा चुके हैं। Rahul गांधी की Bharat Jodo Yatra का आज छत्तीसवां दिन है। आज उन्होंने चित्रदुर्ग के बोमा गोंडाना हल्ली से कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ पैदल मार्च की शुरुआत की। उनके साथ कर्नाटक कांग्रेस के कई बड़े नेता भी शामिल रहे। तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू हुई Rahul की ये यात्रा अब तक 925 किलोमीटर से आगे जा चुकी है। ये यात्रा 12 राज्यों से होते हुए कश्मीर में जाकर खत्म होगी। db live ki report.